नमस्कार, मैं आर डी भारती और आप देख रहे हैं bihari sultan. आज हम आपके लिए हरियाणा की राजनीति के बारे में कुछ खबरें लेकर आए हैं। हरियाणा की राजनीति पूरे शबाब पे है, पूरी हिलोरे मार रही है। अगर आप घूमेंगे और देखेंगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि बीजेपी और कांग्रेस के जो बागी उम्मीदवार हैं वो निर्दलीय पर्चा भर रहे हैं और हर जगह अपने अपने दल की कमर तोड़ने के लिए तैयार हैं। बागियों की संख्या कुछ ज्यादा ही हो गई है। जेजेपी भी पीछा हटने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन मैं ये कह सकता हूं कि बसपा 20 प्लस होगी, यहां तक हमने अनुमान लगाया है। हो सकता है कि हमारा अनुमान कुछ कम और ज्यादा हो सकता है, परंतु मैं बता दूं कि हरियाणा के चुनाव में कौन आगे होगा, कौन 20 पड़ेगा, क्योंकि बीजेपी के साथ ईवीएम हो सकता है तो बसपा के साथ गुरु रविदास हो सकते हैं, क्योंकि गुरु रविदास मंदिर बहुत बड़ा मुद्दा है और बहुजन समाज के लोग खास करके एससी एसटी या तो बहन मायावती जी को पसंद कर रहे हैं, बसपा को वोट करेंगे, अथवा वो वोट नहीं करेंगे, लेकिन वो बागी नहीं होंगे, इधर उधर भटकेंगे नहीं, क्योंकि गुरु रविदास उनके ऊपर हावी है। जगह जगह वो कह रहे हैं कि अगर हमारी सरकार होती तो हमारे साथ इतनी ज्यादती ना होती। रही बात, आप जानते हैं भारत आस्था वाले लोगों का देश है, यहां आस्था सबके ऊपर हावी पड़ जाती है। रही बात ये कि ये मामला धार्मिक है और गुरु रविदास को मानने वाले रविदासी संख्या में बहुत ज्यादा है। इस बार गुरु रविदास बीजेपी को ले डूबेंगे, ऐसा हम कह सकते हैं। रही बात ये कि चुनाव है, धांधली होती है, बागी भी होते हैं। अब हम एससी एसटी के मामले में ये कह सकते हैं कि ये बिकेगा या बटेगा, क्योंकि इस बार बिकने के चांसेस बहुत कम हैं। लोगों के सेंटीमेंट से जुड़ा हुआ है गुरु रविदास मंदिर और हरियाणा सरकार, दिल्ली सरकार अथवा केंद्र सरकार, किसी ने कुछ भी अभी तक कोई पहल नहीं किया। केवल दिल्ली में कुछ लड़के यानी 96 लड़के बंद हैं, उनके ऊपर जितनी राजनीति की जा सकती थी, जितने लेक्चर दिए जा सकते थे, सब के सब दे रहे हैं, परंतु उसका कुछ परिणाम अभी तक निकल कर नहीं आया।
और यह गुस्सा धीरे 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 बढ़ रहा है और यह गुस्सा वोट में बदलेगा। लोग गोलबंद हो रहे हैं। जो बहुजन समाज का वोट है वो ध्रुवीकरण हो रहा है और जो कांग्रेस और बीजेपी का वोट है वह बागियों के हाथ में जा रहा है। बागी उसका सारा खेल खराब करने पर तुले हुए हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग आशा लगाए हुए बरसों से थे कि हमें बीजेपी से टिकट मिलेगा, हमें कांग्रेस से टिकट मिलेगा। अब 90 सीट है और 900 व्यक्ति हों तो क्या सबको टिकट मिलेगी? अब रही बात ये कि सब अपनी अपनी ताकत दिखाएंगे। राजनीति में कुछ भी हो सकता है, चाहे वहां पर योगेश्वर दत्त चुनाव लड़े या बबीता फोगाट लड़े, लेकिन इस बार मुकाबला टसल काफी ज्यादा है। लोग एक दूसरे पे हावी हो रहे हैं। मतलब मोहल्ले से लेकर परिवार तक ये चर्चाएं हो रही है कि इस बार कौन बाजी मारेगा। रही बात ये, अगर बसपा 20 से ज्यादा सीट निकाल लेती है तो पूरे हरियाणा का समीकरण खराब हो सकता है। रही बात ये कि बहुजन समाज काफी दिन से सत्ता में नहीं है, सत्ता से दूर है, इसलिए इसमें निराशा भरी बातें ज्यादा होती है। लेकिन अगर बागी खेल खराब कर देते हैं बीजेपी अथवा कांग्रेस का, तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि बसपा आगे आ जाएगी, बसपा का सितारा चमक जाएगा। और इस तरह से हरियाणा का चुनाव काफी रोमांचक हो गया है। लोगों में यह कंफ्यूजन हो गया कि किसके साथ जाएं, क्योंकि एक तरफ धार्मिक मुद्दे हैं, दूसरी तरफ विकास के मुद्दे हैं। कहीं पे बागी ये कह रहे हैं कि हमें नहीं पूछा तो हमें नहीं पूछा, और इस तरह से हर तरफ केवल चुनावी चर्चे हैं। और इस चुनावी चर्चे में क्या पता मामला त्रिकोणीय हो जाए, यानी कुछ सीट कांग्रेस के पास, कुछ बीजेपी के पास और कुछ बसपा के पास, क्योंकि जेजेपी को टक्कर देने के लिए इनेलो ने कमर कस लिया है, बीजेपी को मात देने के लिए उनके बागी उम्मीदवार जो है खड़े हैं मैदान में, कांग्रेस को टक्कर देने के लिए कांग्रेस के ही बागी उम्मीदवार हैं। बसपा केवल निष्पक्ष भाव से गुरु रविदास को लेकर चल रही है, उनके पास धार्मिक मुद्दे हैं और इस तरह से वो ये कह रहे हैं कि बहुजन समाज आज अकेला खड़ा है। अब देखते हैं कि गुरु रविदास मंदिर के मामले को लेकर बसपा कितनी सीट निकाल पाती है, बहुजन समाज क्या लामबंद हो पाते हैं कि नहीं, ये तो परिणाम बताएगा। आप बने रहिए bihari sultan चैनल के साथ, हम आपके लिए पक्की खबरें लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।